વेसु ખाते રીબाउंड ગ્રૂપ્ય અનકુવી રીતી પ્રજા સથાક પર્વ મનાવ્ય ઓતો गुरुपना सब्वे बुवन अश्रमना बाळकोंने वेसुमा राउंड टेबल खाते क्रिकेट साहित अन्ने रमतो रमाडी अती, शिमा बाळकों उत्सा पूर्वक भागली दो अतो अन्ने बाष्णünden आन्ने वे मुवकर में बाढ़ Next मुवकर मुवकर मीन स्वें अन्ना बाद्रम वे ये चरणी हसासा अन्ना बाष्णा क्रिकेट कर दो तो त्व जो है जो अब रहा है अलो मेरा नाम चरायू सुमानी है मैं रिबाउंस में मेरा नाम चिरायू सोमानी है मैं रिबाउंस में one of the owners हूँ आज 26 जनवरी के दिन जब देश गंतंत्र दिवस बना रहा है तो हमने सोचा कि जहां सब लोग समान है वहां हर बच्चे को खेलने का हक है और इसलिए हमने राउंटेबल इंडिया के थ्रू बच्चों को इन्वाइट किया इदर कि उनको हम कुछ घंटे खुशी के दे पाए यह हमने इंडिया का सबसे बड़ा ट्रैंपोलिन पार्क रिबाउंस पे जो बनाया है वहां जब बच्चे कुदे और खुश हुए तो वह देखकर हमें बहुत खुशी हुई और यह मौका हमको राउंटेबल इंडिया की इन्वाइट करके उन्दोंने जो बच्चों को इदर लेके आए और यह इवेंट पूरा सक्सेस्फुली करवाया वो उसके लिए हम बहुत अभारी है थैंक्यू इन बच्चों को बोलना चाहेंगे थैंक्यू कि यह इदर आए तो यह रिबाउंस में इदर अभी बच्चे क्रिकेट खेल रहे है क्रिकेट एंड फुटबॉल का भी मज़ा ले रहे हैं ट्रैंपलिन के अलावा तो रिबाउंस सूरत का लार्जेस एंटेटेन्मेंट सेंडर है इसलिए यहां बच्चे आए हैं अलग अलग चीजे कर रहे हैं और यह देखे बहुत अच्छा लग रहा है सभी को हैपी रिपब्लिक डे आज जब देश में सब लोग समान है तो आज हमें ऐसा फील हो रहा है यह दिन सेलिबरेट कर गए मेरा नाम टेबलर मनीज दीरन है मैं राउंड टेबल इंडिया के अंडर में आए हुए लोकल चैप्टर सूरत राउंड टेबल का चेर्मेन हूँ आज हमने 26 जनवरी पर यहां पर एक भुवन आश्रम शाला से 88 बच्चों को लेकर आए है ट्रेंपोलिन पार्क रिबाउंस करके जो की वेसू में स्थित है यह आज हम लोगों यहां लाने का उद्देश है यह है कि इन बच्चों को इस तरीगा एक्सपिरियंस कभी मिलता नहीं मिलता तो उन लोगों को यहां का एक माहुल दिखाने का था नई चीज है जो शेहर में आई है उसका उन्हें एक्सपिरियंस कराना था उसके साथ साथ हम लोगों ने उन लोगों के लिए यहां बॉक्स क्रिकेट का भी आयोजन किया है जहां पर यह सभी बच्चे अलग-अलग टीम में डिस्टिब्यूट कर दिये हैं और उन लोगों को क्रिकेट खिलाये जा रहा है यह आज यह प्रोग्राम और अर्गनाइज करने का रीजन यही है कि जो हमारे देश का नारा है मोदी जी का कि खेलेगा इंडिया तभी तो बड़ेगा इंडिया उसी लाइन्स पे हम लोगों ने यह आज का दिन चुना है और इसको और इसको और्गनाइज किया है मेरा नाम सरकलर रतिका भाटिया है मैं सूरत लेडी सरकल की चैर परसन हूँ और हम यहाँ पे भुवासन आश्रम चाला जो की सूरत से कुछ 32 किलोमेटर दूर है वहाँ के बच्चों को यहाँ क्रिकेट के लिए लेके आए हैं और रिबाउंस में वो ट्रामपोलिन याने जंपिंग का एक्स्विरेंस देने के लिए लाए है और हमने आज 26 जनवरी के अफसर पर किया है 71 गंटा अंतर दिवस मनाने के पीछे हमारा मोटो यह है खेलेगा इंडिया तो बड़ेगा इंडिया